Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में हम यूनिट फाइव से कुछ important topic Online Communities, Co-Creation और Security and Privacy issues in Digital Marketing, ये तीन टॉपिक हम यहाँ पे रिवाइज करेंगे फटाफट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है Online Communities. तो Online Communities क्या होता है? तो आपने अगर यूट्यूब चैनल हमारा देखा होगा तो आप यहाँ पे देखेंगे, आप पेज पे जाएंगे चैनल पे, तो वहाँ पे आप देखेंगे एक टैब है कम्युनिटी टैब। तो कम्युनिटी टैब क्या है? जितने भी सब्सक्राइबर हैं DWIVEDI Guidance चैनल के, उन सभी लोगों से अगर मुझे कुछ शेयर करना है तो मैं वहाँ पे पोस्ट करूँगा और वो सिर्फ उन्हीं लोगों को दिखाएगा जो उस चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। तो कम्युनिटी यानी कि एक अपनी अलग से ही जो एक आपने एक ग्रुप ऑफ पीपल जो है एक, एक सोसाइटी बनाते हैं एक तरीके से, जहाँ पे लोग आपस में चीज़ों को शेयर करते हैं। तो यहाँ पे हमसे अगर हमें आपसे कुछ भी शेयर करना होता तो मैं यहाँ पे पोस्ट करूँगा, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे जो भी होंगी वो सिर्फ सब्सक्राइबर्स को दिखेंगी। जो बाकी लोग हैं जो अनसब्सक्राइबर्स हैं या फिर जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया उनको वो चीज़ नहीं दिखेगी। लेकिन जो वीडियो पब्लिश होता है वो वीडियो सभी को दिखेगा। लेकिन यहाँ पे जो कम्युनिटी टैब में हम पोस्ट करेंगे वो सिर्फ हमारे कम्युनिटी के लिए होगा, यानी कि हमारे चैनल के सब्सक्राइबर्स के लिए ही होता है। तो Online Communities यही होता है कि यहाँ पे क्या होता है कि अलग-अलग लोग जो है एक अपनी पर्पज़ के लिए, जो स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए कम्युनिटीज़ डेवलप कर लेते हैं। उस कम्युनिटी पे लोग आपस में उस कम्युनिटी से जुड़ते हैं और जुड़ के जो है वहाँ पे चीज़ों को, चीज़ों को, प्रॉब्लम को शेयर करते हैं, डिस्कस करते हैं, रिव्यूज़ देते हैं। वो जो नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है या फिर कोई भी प्रोडक्ट है उसके रिव्यूज़ देंगे, फीडबैक देंगे। तो कोई भी पर्पज़ हो सकता है कम्युनिटीज़ का। तो ऑनलाइन कम्युनिटी का मतलब क्या हो गया कि डिजिटल प्लेटफॉर्म का यूज़ करके। अब यहाँ पे इस चैनल पे जो है क्या है कि हम आपसे शेयर कर रहे हैं तो डिजिटल प्लेटफॉर्म का यूज़ करके। डिजिटल प्लेटफॉर्म क्या हो गया, यूट्यूब हो गया। तो यूट्यूब का से यूज़ करके जो यहाँ पे चीज़ों को शेयर की जा रही है। तो ऑनलाइन कम्युनिटी का मतलब कि ऐसी कम्युनिटी जो कि ऑनलाइन है, वहाँ पे लोग पर्सनली जो है फिजिकली आपसे नहीं मिलेंगे, वहाँ पे ऑनलाइन मीडियम के थ्रू यूज़ करके, कमेंट करके, वीडियो करके, पोस्ट करके जो है वहाँ पे आपसे मिलेंगे। तो that is online community. तो ऑनलाइन कम्युनिटी को हम इंटरनेट या फिर वेब कम्युनिटी भी कहते हैं, क्योंकि ये ऑनलाइन होता है, इंटरनेट का यूज़ करके यहाँ पे लोग आपस में बातचीत करते हैं, क-, चीज़ों को शेयर करते हैं, फीडबैक्स देते हैं, रिव्यूज़ देते हैं। तो ये क्या होता है, is a group of people with a shared interest और purpose who use the internet to communicate with each other. तो यहाँ पे क्या होगा कि इंटरनेट का यूज़ करके एक दूसरे से कम्युनिकेट करना और एक जैसे इंटरेस्ट के लिए, एक जैसे पर्पज के लिए जो है कम्युनिकेट करना ही क्या कहलाता है, कम्युनिटी कहलाता है। और वो भी इंटरनेट का यूज़ करें तो ऑनलाइन कम्युनिटी हो गया। Purpose is to serve as a common ground for people who share the same interest. तो मेन पर्पज क्या होता है किसी भी कम्युनिटी का कि जो सेम इंटरेस्ट सर्व करते हैं उनके लिए जो है एक प्लेस बनाना, एक कॉमन ग्राउंड क्रिएट करना। तो जैसे कि आप देख सकते हैं M O M three sixty five community है। तो M O M three sixty five community क्या है कि जितने भी लेडीज़ प्रेग्नेंट होती हैं, यहाँ पे क्या होता है कि उन से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स होते हैं, जो भी इशूज़ होती हैं, जो भी गाइडलाइंस होती हैं, जो भी केयर होना चाहिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पे लोग आपस में शेयर करते हैं। कोई अपने फीडबैक देगा, कोई दूसरा फीडबैक देगा, कुछ कोई कुछ बताता है, कोई कुछ बताता है। तो यहाँ पे क्या होता है, बेबी डेवलपमेंट से लेके चिल्ड्रन को रेज करने तक सारी चीज़ों को शेयर किया जाता है कि कब कैसे किस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व आउट किया जाता है। ये कम्युनिटी है, यहाँ पे जितने भी लेडीज़ हैं वहाँ पे जाके अपनी चीज़ों को शेयर करती हैं। तो कम्युनिटी क्या होता है, ऑब्वियसली बात है वहाँ पे शेयरिंग होती है, एक कॉमन पर्पज है। तो यहाँ पे मॉम थ्री बना दिया, एम ओ एम का मतलब मॉम, तो मॉम 365 बना दिया गया यहाँ पे कि क्या होगा कि मॉम से रिलेटेड यानी कि मदरहुड से रिलेटेड जो भी चीज़ें आएंगी, प्रॉब्लम्स होती हैं, आप यहाँ पे आप जाके सर्च कर सकते हैं, अपना प्रॉब्लम को बताएंगे तो वहाँ पे कहीं ना कहीं कोई ना कोई फीडबैक आएगा, उसका जो है प्रॉब्लम का सोल्यूशन मिलता है। तो इसी तरीके से डुओलिंगो कम्युनिटी है। डुओलिंगो कम्युनिटी क्या है, यहाँ पे अगर किसी को मल्टीपल लैंग्वेज सीखने की इच्छा है या नए नए लैंग्वेज सीखने की इच्छा है तो वो इस कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग लैंग्वेज को सिखाया जाता है। तो ये क्या है, ऑनलाइन लैंग्वेज लर्निंग पूल है। यहाँ पे लोग अलग अलग लैंग्वेज सीखने के लिए इस कम्युनिटी से जुड़ते हैं कि किसी को फ्रेंच सुनना है, फ्रेंच सीखना है, किसी को स्पेनिश सीखना है, तो यहाँ पे लोग कम्युनिटी में जुड़ते हैं, एक दूसरे से शेयर करते हैं, चीज़ें पूछते हैं कि इसको कैसे बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, ये प्रॉब्लम है तो इसको कैसे बोलेंगे। आप सपोज करिए कि आप फ्रेंच में घूमने, फ्रांस में घूमने चले गए, आपको फ्रेंच नहीं आती है, तो वहाँ पे क्या है, इस कम्युनिटी के थ्रू आप जो है वहाँ पे पूछ सकते हैं कि अगर आपको सब्जी खरीदनी तो आप कैसे वहाँ पे डिमांड करेंगे, तो वहाँ पे लोग बताएंगे कि अगर आपको फ्रेंच, फ्रांस में सब्जी लेनी है तो फ्रेंच में इस तरीके से बोला जाता है। तो ये हेल्प करता है। तो कम्युनिटी इस पर्पज़ के लिए होती है। तो ऑनलाइन कम्युनिटीज़ क्या होती हैं कि जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, जैसे अमेजोन, फ्लिपकार्ट या स्नैपडील, ये जो भी ऑर्गेनाइजेशन हैं वो अपने वेबसाइट पे ही एक कम्युनिटी टैब बना देती हैं। कम्युनिटी क्या हो गया, वहाँ पे कस्टमर रिव्यूज़, यानी कि वहाँ पे कस्टमर्स जाते हैं, अपनी फीडबैक प्रोडक्ट के बारे में, अपनी फीडबैक कंपनी के बारे में जो है वहाँ पे लिखते हैं, शेयर करते हैं, जिससे बाकी लोग पढ़ते हैं, बाकी कस्टमर्स पढ़ते हैं और एक अपना इमेज बनाते हैं, हाँ ये प्रोडक्ट लेना है या नहीं लेना है, उनको डिसीजन मेकिंग में हेल्प करता है। तो कम्युनिटी टैब यही होता है कि जहाँ पे लोग अपनी शेयर, अपनी चीज़ों को शेयर कर सकते हैं, कॉमन इंटरेस्ट को शेयर करते हैं, that is Online Community. तो बेनिफिट ऑफ Online Communities क्या है, यानी कि ऑनलाइन कम्युनिटी का बेनिफिट क्या है, क्यों लोग ऐसा करते हैं, ऑनलाइन कम्युनिटी बनाते हैं। तो customer support and social customer service, तो यहाँ पे कस्टमर सपोर्ट के लिए बनाया जाता है और सोशल कस्टमर सर्विस यानी कि कस्टमर्स जो सोशल कस्टमर सर्विस होती है उसको प्रोवाइड करने के लिए जाता है कि जैसे कि ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ मैं आपसे बेचूं, यहाँ पे क्या होता है कि आपकी बेनिफिट के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए जो है कुछ चीज़ें की जाती हैं, तो वो Online Communities उसके लिए बनाई जाती है। जैसे कि यहाँ पे हम आपको लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहे हैं तो यहाँ पे कोई भी चार्जेस नहीं है आपसे, तो ये क्या है, सोशल कस्टमर सर्विस हो गया एक तरीके से। सोशल कोलाबोरेशन, यहाँ पे सोसाइटी से लोगों को एक साथ जोड़ने की जो है कोशिश की जाती है ऑनलाइन कम्युनिटीज़ का बना के। तो आप DWIVEDI Guidance पे आप देखेंगे कि 37,000 इस वक्त जो है सब्सक्राइबर हैं, तो ये क्या है, आपस में जुड़े हुए हैं, कोई कुछ भी कमेंट करता है तो आप भी देख सकते हैं, हम भी देख सकते हैं, एक दूसरे भी देख सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है किसी स्टूडेंट्स के साथ, कोई दूसरी प्रॉब्लम आ रही है, उसके माइग्रेशन नहीं आ रही है, उसका रिजल्ट नहीं शो हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम आप भी देख रहे हो, उसका सोल्यूशन जो भी हम बताते हैं वो आंसर आप भी देख रहे हो और उससे क्या होता है आपको भी हेल्प मिलती है। तो सोशल कोलाबोरेशन भी होता है। रेपुटेशन एक बनती है जो मार्केट में होता है, जो भी प्रोडक्ट होता है, जो भी ब्रांड होता है, उसकी मार्केट में क्या होगी, एक रेपुटेशन बनेगी। Providing solutions and being a trusted adviser, यहाँ पे क्या होता है कि कम्युनिटीज़ में जो भी, अ, लोग होंगे उनके प्रो-, जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्यूशंस जो है प्रोवाइड किया जाता है और एक जो है ट्रस्ट, अ, जो है क्रिएट होता है और एक ट्रस्टेड एडवाइजर भी आप तरीके से काम करते हैं। सेविंग कॉस्ट, कॉस्ट को भी सेव करता है भाई। आप सपोज करिए कि आपके सामने कुछ प्रॉब्लम है, आप सीधे सीधे जो है किसी वकील के पास या किसी डॉक्टर के पास जाके जाएंगे तो आपको फीस देनी पड़ेगी। तो उससे पहले आप जिस भी कम्युनिटी से जुड़े पहले वहाँ पे बात करते हैं। कम्युनिटी जैसे कि आप, आपके साथ कोई भी दांत में दर्द हुआ तो आप पहले क्या डॉक्टर के पास चलेंगे? नहीं, पहले आप अपने घर में बताते हैं। तो घर में ही दादी माँ हो गई, मम्मी हो गई, पापा हो गए, तो लोग क्या है कुछ इलाज बताते हैं कि बेटा ऐसा कर लो, लवांग खा लो, कुछ खा लो, तो आराम मिल जाता है। तो यही कम्युनिटी में भी होता है कि आप किसी कम्युनिटी से जुड़े होते हो तो कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप पहले उस कम्युनिटी से बात करेंगे, वहाँ से कोई सोल्यूशन नहीं मिलता तो फिर आप कहीं डॉक्टर के पास जाते हैं या फिर किसी वकील के पास जाते हैं किसी प्रॉब्लम के लिए। तो कॉस्ट को भी सेव करता है। कस्टमर लॉयल्टी, कस्टमर लॉयल्टी भी बढ़ती है जो है Online Communities से। कस्टमर रिव्यूज़ यहाँ पे जो है आते हैं, बेनिफिट क्या है, बट ऑब्वियस बात है कि Online Communities बना रखी है आपने तो वहाँ पे कस्टमर अपने फीडबैक को, अपने रिव्यूज़ को दे सकते हैं, जिससे कि बाकी कस्टमर्स भी देख सकते हैं, प्रोडक्ट जिसका है वो भी देख सकता है क्या कमियाँ हैं उसको सुधार सकता है, और जो वेबसाइट जो है, जो कंपनी है वो अपने अंदर इंप्रूवमेंट्स लेके आ सकती है या फिर कुछ नए क्रिएटिविटी आइडियाज़ भी लेके आ सकती है कस्टमर के रिव्यूज़ के बेसिस पे। तो इसलिए कम्युनिटीज़ बनाई जाती हैं। अमेजन की कम्युनिटी है जहाँ पे कस्टमर रिव्यूज़ देते हैं और उस रिव्यूज़ के बेसिस पे क-, जो अमेजन है वो क्या करता है, मॉडिफिकेशंस करता रहता है, चेंजेस करता रहता है। डिसएडवांटेज भी हैं कम्युनिटीज़ के, जैसे कि text based online discussion necessarily exclude some people. तो टेक्स्ट बेस्ड यहाँ पे क्या होता है कि Online Communities में टेक्स्ट बेस्ड होता है, तो यहाँ पे क्या होगा कि जब जाहिर सी बात है कि कुछ लोगों को ये एक्सक्लूड कर देगा, निकाल देगा, क्यों? क्योंकि उनको इंटरेस्ट नहीं होता कि वो टेक्स्ट पढ़ें। Busy online discussion forum may cause information overloaded, यानी कि बहुत सारी ऐसी कम्युनिटीज होती है जहाँ पे कंटिन्यूस मैसेज आए जा रहे हैं, मैसेज है, जैसे कि आप व्हाट्सएप ग्रुप देख लीजिए, तो व्हाट्सएप कम्युनिटी भी एक तरीके से तो ग्रुप हो गया, अब ग्रुप पे जुड़े हैं कंटिन्यूस, वहाँ पे 100 लोग 200 लोग जुड़े हुए हैं और लगातार मैसेज भेज रहे हैं, मैसेज भेज जाते हैं, इतना ज़्यादा मैसेज आता है, आप क्या करते हो, या तो ग्रुप छोड़ दोगे या फिर क्या होगे कि उसको म्यूट कर दोगे। तो इस पर क्या होता है कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लोड होती है, ये भी क्या है एक तरीके से डिसएडवांटेज है। पार्टिसिपेंट्स में accidentally go off topic within a particular discussion thread, यानी कि किसी एक थ्रेड, एक टॉपिक पे बात हो रही है, उस पर मैसेज आ रहा है, कमेंट आ रहा है, रिप्लाई आ रहा है एक टॉपिक पे, वहीं पे बीच में किसी ने दूसरा टॉपिक डाल दिया कम्युनिटी में, तो ये भी एक तरीके से क्या होता है कि डिसएडवांटेज है कि कोई दूसरा टॉपिक वहाँ पे छेड़ उठता है। The time lag between commenting and receiving response, तो ये टाइम लैग भी होता है, जैसे कि अभी हमारे साथ ही है कि बहुत सारे ऐसे कमेंट्स होते हैं जिसका रिप्लाई हम एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, या हो सकता है कभी-कभी एक दिन बाद भी दे पाते हैं। क्यों? क्योंकि कई सारी प्रॉब्लम्स है। एक तो हमारे पास मैसेज वो आता नहीं है कि हाँ किसी स्टूडेंट्स का कमेंट आया है तो वो तुरंत मैसेज नहीं आता, मैसेज आता है तो हो सकता है कि उस वक्त हम बिजी हों या फिर रिप्लाई नहीं कर पाए, तो टाइम लैग कहीं ना कहीं हो जाता है। तो ये भी क्या है Online Communities का एक डिसएडवांटेज होता है। तो बेनिफिट्स भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं, सभी के प्रॉस और कॉन्स हैं, बस डिपेंड करता है कि आप उसको कैसे मैनेज करते हो। तो that is Online Community. Next topic है Co-Creation. Co-Creation का सिंपल सा मतलब है कि जब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अपने कस्टमर्स के साथ या किसी थर्ड पार्टी के साथ मिलकर जब कोई प्रोडक्ट बनाती है, कुछ नया क्रिएट करती हैं, तो दैट इज Co-Creation कहलाता है। Co-Creation means is a form of collaborative innovation, ideas are shared and improved together rather than kept to one self. यानी कि सिर्फ मैं ही बनाऊंगा, मेरा मन जो आएगा मैं अपनी क्रिएटिविटी के हिसाब से कुछ भी बना दूंगा, ऐसा नहीं है। हम क्या कहते हैं, अपने आइडिया को शेयर करते हैं, लोगों से आइडियाज़ मांगते हैं और मिल के जो है एक नया प्रोडक्ट, नया इनोवेशन किया जाता है। Collaborative development of new value, यहाँ पे क्या होता है, कोलैबोरेटिव का मतलब मिलकर, मिलकर कुछ आप नया बनाते हो, चाहे वो कॉन्सेप्ट हो गया, चाहे वो सोल्यूशन हो गया किसी प्रॉब्लम का, चाहे वो प्रोडक्ट हो गया, चाहे सर्विस हो गया, मिलकर मैं और कस्टमर दोनों मिलकर कुछ नया बना रहे हैं, तो इससे क्या होता है, कस्टमर लॉयल्टी बढ़ेगी। भाई कस्टमर से आपने फीडबैक लिया, कस्टमर के अकॉर्डिंग आपने प्रोडक्ट बनाया, तो क्या होता है कि कस्टमर लॉयल्टी बढ़ती है। तो that is collaborative Development of new values, Co-Creation, मिलकर जो है कुछ क्रिएट करना। टुगेदर विथ एक्सपर्ट ऑन और स्टेक होल्डर्स। तो टुगेदर मतलब कि क्या हो गया Co-Creation में कि एक्सपर्ट के साथ मिलकर आप बना रहे हो, या फिर स्टेक होल्डर जैसे कि कस्टमर्स हो गए, सप्लायर्स हो गए, इन सब के साथ होलसेलर हो गए, रिटेलर्स हो गए, इन सब के साथ मिलकर जो है आप कुछ नया क्रिएट कर रहे हो। अब भाई कस्टमर से कौन डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर रहा है, रिटेलर्स करते हैं, तो रिटेलर्स के पास ज़्यादा आइडिया होता है, तो आप रिटेलर्स से पूछ सकते हो, या फिर सीधे आप आजकल डिजिटल प्लेटफॉर्म हो गया, कस्टमर से आप सीधे जुड़े हुए हो, तो कस्टमर से सीधे पूछ लीजिए कि आपको कैसा प्रोडक्ट चाहिए, आपको क्या लगता है कि इस प्रोडक्ट में क्या चेंज होना चाहिए था। कस्टमर जो भी फीडबैक देता है उसके अकॉर्डिंग जो है आप जो है उसमें चेंज कर सकते हो, उसको क्रिएट कर सकते हो। Aims to bring together different group of people, typically bringing in a third party to assist it with product development और creative process. तो यहाँ पे मेन एम क्या होता है Co-Creation में कि जो थर्ड पार्टी यानी कि वो कस्टमर भी हो सकता है, सप्लायर भी हो सकता है, स्टेक होल्डर्स भी हो सकते हैं, या फिर एक्सपर्ट्स होते हैं, उनके साथ बैठकर आप जो है उनकी हेल्प लेकर जो है प्रोडक्ट डेवलपमेंट करो या फिर कुछ नया प्रोसेस क्रिएट कर रहे हो, तो वही चीज़ क्या कहलाता है, Co-Creation कहलाता है। Customer Co-Creation often utilize the opinion and ideas from a customer base, bringing fresh and innovative concept to a business. तो यहाँ पे क्या होता है, कस्टमर Co-Creation का यूज़ किया जाता है। कस्टमर Co-Creation मतलब कस्टमर से आप आइडियाज़ ले रहे हो और उसके बाद जो है कुछ नया इनोवेट कर रहे हो, बिजनेस में कुछ प्रोडक्ट बना रहे हो, कुछ सर्विस दे रहे हो, तो वो चीज़ क्या कहलाता है, कस्टमर Co-Creation कहलाता है। तो यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स देखेंगे हम Co-Creation का जो कि, अ, मार्केट में हो चुका है, उसके एग्जांपल्स आपसे पूछा भी जा सकता है। तो जैसे लेज, लेज ने जो है क्या किया था 2013 में पोटैटो चिप्स मैन्युफैक्चर ने आस्क किया कि अपने फॉलोअर से कि कुछ नया फ्लेवर बताइए, कि चिप्स का कुछ नया फ्लेवर बताइए, जो आप फ्लेवर पसंद है उसका चिप्स वो लॉन्च करेंगे। तो उसके बेसिस पे उन्होंने फिर और फर्दर जो है नए नए चिप्स के फ्लेवर्स लॉन्च किए। तो 2013 में उन्होंने कस्टमर से फीडबैक मांगा कि जो पोटैटो चिप्स थी उस जो बनाने वाली कंपनी है लेज, उन्होंने कस्टमर से फीडबैक मांगा, कस्टमर से जो है आइडियाज़ मांगे कि आप बताइए कि और कौन सा फ्लेवर्स लाया जा सकता है। तो ये क्या है, Co-Creation है। इसी तरीके से मैकडी, मैकडोनाल्ड्स ने भी क्या किया था 2014 में the restaurant chain launched a major co-creative competition among its followers to reinvent its iconic hamburgers. तो यहाँ पे क्या हुआ, इन्होंने कंपटीशन लॉन्च कर दिया कि आप जो है फॉलोवर्स से बोला गया कि आप जो है कुछ नया इन्वेंट करिए कि हम अपने हमबर्गर को कैसे आइकॉनिक बना सकते हैं, री इन्वेंट कर सकते हैं, उसके लिए कुछ नया स्ट्रेटजी अपनाइए। तो दैट इज को क्रिएटिव। इसी तरीके से कंज्यूमर्स को डिजाइन दिया परफेक्ट बर्गर, यानी कि कंज्यूमर्स अपने अपने बर्गर को अपने हिसाब से डिजाइन कर रहे थे और जो बेस्ट था उसको जो है कंपनी ने एब्जॉर्ब भी किया, एडॉप्ट भी किया और जो है विनिंग प्राइस भी कस्टमर्स को मिला। तो ये क्या है कि कस्टमर ने बताया कि इस तरीके से बनाइए और कंपनी ने उसको अडॉप्ट किया, तो Co-Creation। कैनन ने भी इसी तरीके से किया था। कैनन क्या करती है, अक्सर आप दिन आए दिन देखते हैं कि लोग मांगते हैं कि आप वीडियो बना के भेजिए, हम जो है उसको पब्लिश करेंगे, तो वो भी क्या है, Co-Creation। In 2012 Canon launched a competition where it invited people to share photos in a community. उन्होंने एक कम्युनिटी टैब बनाया और वहाँ पे उनसे बोला कि आप जो है अपने फोटोज़ वीडियोज़ जो भी है उसको शेयर करिए, और उसका यूज़ करके उन्होंने क्या किया, एक मूवी बनाई from all that unconnected material, यानी कि लोगों ने अलग अलग चीज़ें भेजी, उसको यूज़ करके उन्होंने एक शॉर्ट फिल्म, शॉर्ट फिल्म बनाई थी starring actors like Eva Longoria and Jamie Foxx and produced by Ron Howard. तो उनका यूज़ करके जो है उस पर जो है उन्होंने मूवीज़ बनाई। तो ये क्या है कैनन, तो ये क्या कहलाता है Co-Creation. आपसे आइडियाज़ लिए, आपसे कंटेंट लिया और उसके बाद जो है उन्होंने मूवी बना दी कैनन ने। तो ये चीज़ क्या रही Co-Creation, यानी कि जब आप कस्टमर से फीडबैक लेके, कस्टमर से आइडियाज़ लेके कुछ नया चीज़ डेवलप कर रहे हो तो ये Co-Creation कहलाता है। तो बेनिफिट क्या है Co-Creation का? बट ऑब्वियसली होता है increase return on investment, return आपका जो आर ओ आई है वो बढ़ेगा, कस्टमर इंसाइट बढ़ेगा, क्वालिटी ऑफ सर्विसेज जो है आप जो दे रहे हो वो बढ़ेगा, क्यों? क्योंकि कस्टमर के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट होगा, ब्रांड स्ट्रांग होगा क्योंकि कस्टमर लॉयल्टी बढ़ेगी, इंक्रीज्ड ब्रांड लॉयल्टी, आपकी ब्रांड लॉयल्टी बढ़ेगी क्योंकि आप कस्टमर से जुड़े होंगे, great brand awareness, brand awareness होगा क्योंकि जब आप कस्टमर्स को इन्वॉल्व करेंगे तो कस्टमर्स कहीं ना कहीं उस चीज़ों को और ज़्यादा कम्युनिकेट करेगा। इंप्रूव्ड डिफ्रेंशिएशन, आपको बाकी लोगों से डिफ्रेंशिएट करेगा, बाकी लोग अपने मन में जैसे आप कस्टमर के साथ चल रहे हो तो improved differentiation, enhanced brand experience, तो इनहेंस ब्रांड एक्सपीरियंस जो होगा वो कस्टमर का बढ़ेगा, क्यों? क्योंकि आप कस्टमर को पार्टिसिपेट कर रहे हो और जब आप कस्टमर को पार्टिसिपेट कर रहे हो अपनी चीज़ों में कुछ भी क्रिएट करने में तो उसके एक्सपीरियंस बढ़ेगा, तो ब्रांड एक्सपीरियंस जो है इनहेंस होगा। नेक्स्ट टॉपिक है security and privacy issue in digital marketing. तो देखिए जब भी कोई कंपनी Digital Marketing करती है, यानी आप ऑनलाइन सेलिंग कर रहे हो, तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो Security और प्राइवेसी से रिलेटेड होते हैं, जैसे कि फिशिंग। फिशिंग क्या होता है कि यहाँ पे क्या होता है कि आप जो है किसी दूसरी कंपनी का नाम यूज़ करके जो है किसी का डेटा चुरा लेते हो। Practice of sending emails purporting to be from reputed companies in order to induce individual to reveal personal information such as password, password and credit card numbers. तो आप देखते होंगे आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है कि क्या होगा, आपके पास फ़ोन आएगा, बोलेंगे कि मैं एसबीआई से बात कर रहा हूँ या फिर मैं बैंक ऑफ बड़ौदा या किसी भी बैंक से बात कर रहा हूँ, आपका जो है कार्ड ब्लॉक हो जाएगा, आप जो है अपने वेरिफिकेशन नहीं करा, आप अपना एक मैसेज आएगा, ओटीपी आएगा, आप उसको ओटीपी बताइए, आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो दैट इज कॉल्ड फिशिंग। नाम लिया ब्रांड रेपुटेड कंपनी का नाम लेकर आपसे जो है आपसे इन्फॉर्मेशन लीक करवा लेते हैं, पासवर्ड या क्रेडिट कार्ड का डिटेल्स लीक करवाते हैं, दैट इज फिशिंग। तो ये जो है Digital Marketing में प्रॉब्लम आती है कि आपके पास ईमेल भेज दिया, ईमेल पे बोला कि क्लिक कर दो, क्लिक किया तो आपके अकाउंट से पैसे कट गए, तो ये फिशिंग है। मालवेयर यानी कि बहुत सारे वायरस होते हैं, स्पाईवेयर्स होते हैं, तो ये यूज़ किए जाते हैं जिससे कि आपका डेटा सिस्टम में अंदर घुसा जा सकता है और आप जो है अनऑथराइज्ड एक्सेस लिया जा सकता है किसी भी नेटवर्क में और उसका यूज़ करके आपके डेटा को चुराया जा सकता है। तो मालवेयर, आप कोई भी वेबसाइट ओपन करते हो, कोई भी चीज़ सर्च कर रहे हो तो वहाँ पे कोई भी वायरस हो सकता है, आपको पता भी नहीं चलेगा और उस वायरस के जरिए जो बाहर के हैकर्स होते हैं वो आपके कंप्यूटर में घुसेंगे और आपसे डेटा लीक कर सकते हैं। तो ये भी प्रॉब्लम होती है। आइडेंटिटी थेफ्ट, यहाँ पे आपकी आइडेंटिटी चुरा के जो है आपके नाम से जो है परचेजिंग कर लेंगे। आपने फेसबुक में बहुत सारे केस देखे होंगे कि फेसबुक में क्या है कि आइडेंटिटी चुरा लेते हैं और लोगों से पैसा मांगा जा रहा है, तो ये आइडेंटिटी थेफ्ट कहलाता है। तो ये भी प्रॉब्लम होती है कि आप ही का कार्ड का क्लोन कर लिया और आपके नाम से जो परचेजिंग कर ली और आपके नाम से जो है क्रेडिट पे परचेज कर लिया और आप जो कंपनी वो आपसे पैसा मांग रही हो, तो ये आइडेंटिटी थेफ्ट के इशूज आते हैं। बैंक अकाउंट डिटेल्स थेफ्ट, यहाँ पे क्या होता है कि जब आप जो भी आप बैंक अकाउंट्स डाल रहे हो, डिटेल्स डाल रहे हो, card number, debit card number, bank account number, I F S C code website पे, वहीं से वो चोरी हो गया। तो इसलिए क्या कहा जाता है कि जब भी आप जो है I D password या इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करते हैं तो वहाँ पे जो, अ, सॉफ्ट कीबोर्ड होता है ना कि जो स्क्रीन पे कीबोर्ड होता है उसका यूज़ करिए, ना कि कीबोर्ड का यूज़ करिए। तो इससे क्या होता है कि वो वहाँ पे जो सॉफ्ट कीबोर्ड है वहाँ पे बटन्स चेंज होते रहते हैं, तो वहाँ पे जल्दी से जो है थेफ्ट की प्रॉब्लम नहीं होती है। तो ये प्रॉब्लम होती है। मिसयूज ऑफ डेटा, जो आप कंपनी में अलग-अलग वेबसाइट पे अपना डिटेल डालते हो कि नाम अपना जो है एड्रेस डाल दे रहे हो, फ़ोन नंबर डाल रहे हो, ये डेटा भी जो है लोग खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, इसका जो है मिसयूज़ होता है। तो ये भी एक तरीके से प्राइवेसी इशूज़ हैं। तो ये सारी प्राइवेसी इशूज़ हैं, इनको कैसे डील किया जा सकता है? तो इनको डील करने का most important measures for online marketer include data security through antivirus, firewall and encryption, including keeping operating system and backup up to date. तो यहाँ पे टेक्निक भाई यही है, नॉर्मल सी चीज़ है कि एक तो आप पहली चीज़ की वही वेबसाइट ओपन करिए जो एच टी टी पी एस होता है। तो आप देखेंगे कि जब भी कोई वेबसाइट होती है, यू आर एल होता है, तो उसमें क्या होता है, एच टी टी पी एस होता है, वो ग्रीन कलर में होता है, यानी कि वो सिक्योर्ड वेबसाइट है, वहाँ पे जो भी आप चीज़ें शेयर करोगे वो कोई और नहीं उसको देख सकता, हैक नहीं कर सकता। तो एंटीवायरस का यूज़ करें, फायरवॉल का यूज़ करें, इंक्रिप्शन का यूज़ करें, ऑपरेटिंग सिस्टम को अप टू डेट रखें, बैकअप्स को अप टू डेट रखें, hardware and network monitoring as well as mobile security consciousness, यानी कि जो भी हार्डवेयर है, जो भी नेटवर्क है, उसकी मॉनिटर करें कि कहीं कोई थेफ्ट हो तो नहीं रहा है, तो उसको कंटिन्यूअस बेसिस पे जो है मॉनिटर किया जाता है। एम्प्लॉय सिक्योरिटी एजुकेशन मॉनिटरिंग, जो भी एम्प्लॉयज ऑर्गेनाइजेशन को उनको सिक्योरिटी के बारे में बताइए, उनको एजुकेट करिए, उनको मॉनिटर करने के लिए बोलिए, और साथ ही साथ उनको भी देखिए कि कहीं वो तो डेटा लीक नहीं कर रहे हैं। Password security and strengthening with pass phrases and two factor authentication, तो पासवर्ड को सिक्योर करना बताइए। आजकल देखते होंगे एक वेबसाइट में कोई भी होता है तो वो पासवर्ड आपको जो है सिंपल सा वन टू थ्री फोर फाइव नहीं बोलते हैं, बोलते हैं कि आप अपर केस भी यूज़ करिए, लोअर केस भी यूज़ करिए, अ, अ, जो है स्पेशल कैरेक्टर भी यूज़ करिए, आठ से दस के नंबर का यूज़ करिए। उसके बाद आप अगर आपने दो महीने वो पासवर्ड यूज़ नहीं किया तो वो एक्सपायर भी हो जाता है, बोलते हैं कि दोबारा पासवर्ड बनाइए। तो ये चीज़ें जो है टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, यानी कि आपने किसी सिस्टम पे लॉगिन किया तो वहाँ पे लॉगिन तो कर रहे हो, वहाँ पे जो मांग रहा है पासवर्ड मांग रहा है, साथ ही साथ आपके मोबाइल पे भी ओ टी पी आता है, तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी होना चाहिए। तो इससे क्या है, सिक्योरिटी बढ़ती है। Monitoring customer activity on a regular basis with a view towards detecting unauthorised access, तो जो कस्टमर एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है, यानी जो भी सर्च कर रहा है, डिटेल्स डाल रहा है, क्या कर रहा है वेबसाइट पे आपके, उसको भी आप मॉनिटर करिए, जिससे कि कोई भी अगर अनऑथराइज्ड एक्सेस हो तो उसको आप जो है मॉनिटर कर सके। तो ये अलग-अलग मेजर्स हैं जिसका यूज़ करके आप जो है कंट्रोल कर सकते हैं सिक्योरिटी और प्राइवेसी इशूज़ को रिमूव कर सकते हैं। Using hyper text transfer protocol secure, तो जो कि अभी आपने बताया कि H T T P S, website को एच टी टी पी एस होना चाहिए ताकि वो सिक्योर हो, कोई भी डेटा उसका लीक ना सके। तो एच टी टी पी एस में क्या होता है कि टी एल एस होता है और एस एस एल होता है। टी एल एस यानी कि ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी और एस एस एल यानी कि सिक्योर्ड सॉकेट लेयर होता है। ठीक है, होता है एक तरीके से ऑथेंटिकेशन होता है, सिक्योरिटी प्रोटोकॉल होता है जो कि ब्राउजर या वेब सर्वर पे यूज़ किया जाता है, जिसका यूज़ करने पे यहाँ पे डेटा थेफ्ट की बात जो होती है, डेटा लीक की बात होती है, वो नहीं होती है, रिमूव हो जाती है। तो सिक्योर होता है एक तरीके से, वहाँ पे डेटा थेफ्ट नहीं हो सकता, सिक्योरिटी प्रॉब्लम वहाँ पे नहीं आ सकती है। इसी के साथ साथ कुछ चीज़ें हैं जो कि कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ध्यान रखना है, जैसे कि use two factor authentication. Company जो वेबसाइट्स होती हैं वो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन देती हैं, लेकिन लोग नहीं यूज़ करते, सिंगल रखते हैं। तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का यूज़ करिए। Change your password every two three month, हर दो से तीन महीने में अपने पासवर्ड को चेंज करते रहिए। Review your profile and account setting every two three month, अपने जो प्रोफाइल सेटिंग है उसको रिव्यू करिए और अकाउंट सेटिंग को दो से तीन महीने में चेंज करते रहिए, उसको चेक करते रहिए। Check your settings for any unknown trusted device and remove them, अपनी सेटिंग्स को चेक करिए कि कहीं उसने कुछ अननोन डिवाइस को तो नहीं चेक किया है, और उसको अगर है तो ऐसा तो उसको रिमूव करिए। Avoid using the obvious data gathering quizzes on each platform, यानी कि आप देखते होंगे कि किसी भी प्लेटफॉर्म पे चले गए, सोशल मीडिया पे, गूगल पे, या फिर फेसबुक के ट्विटर पे वेबसाइट पे चले गए, तो वहाँ पे क्या होता है अचानक से क्विज आ जाएगा, तो वो क्विज क्या होगा, आपसे डेटा मांगेगा, उसके बाद बोलेगा आप जीतेंगे तो आपको अवार्ड मिलेगा। तो इस तरीके को अवॉइड करिए, मत वहाँ पे डिटेल दीजिए जब तक कि आपको लगे कि ना वो ऑथेंटिकेट है, क्योंकि वो आपका डेटा कलेक्ट करने का एक तरीका होता है, टेक्निक होता है। Limit the information you show publicly on your profile. जो भी आपका प्रोफाइल है, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे कोई भी सोशल मीडिया हो, अपनी आइडेंटिटी को लिमिट करके रखिए, अपनी इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा शेयर ना करिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट मेजर्स हैं कि कैसे आप सिक्योरिटी या फिर प्राइवेसी इशूज़ को रोक सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। तो wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thankyou.